savita ramesh phirodia prashala Ahmednagar, कक्षा छठी, पाठ का नाम है उपहार। पाठ तीसरा, पाठ का नाम है उपहार। बच्चों, आज इस पाठ में हम एक नई कहानी सीखेंगे। एक गांव था, गांव में ऋत्विक नाम का लड़का था, गरीब था। गांव में पुस्तक मेला लगा, इसलिए उसने अपनी माँ से पूछा, माँ मैं मेला देखने जाऊंगा। मगर उसकी माँ ने उसे मना कर दिया। तो वो बेचारा उदास हो गया, दूर जाकर एक पेड़ के नीचे बैठ गया। अचानक उसने पेड़ के पार देखा, एक परी खड़ी थी। वह हैरान हो गया। उसने परी से कहा, तुम कौन हो? तो परी ने पूछा, अरे तुम यहाँ उदास क्यों बैठे हो? तो उसने कहा, मैं पुस्तक मेला देखना चाहता था, वो पुस्तकें खरीदने चाहता था। और खामोश हो गया। परी ने बोले, अरे इसमें दुख की क्या बात है, अरे मैं तो तुम्हारी मदद करने आई हूँ। मैं जो परीक्षा लोगे उसमें अगर तुम उत्तीर्ण हो गए तो मैंने तुम्हारी मदद करनी है। परी की बात सुनकर ऋत्विक खुश हो गया, वहां से चला गया। कुछ देर दूर जाने के बाद रास्ते में उसे एक गिरी पोटली मिली। लाल रंग की मखमली पोटली थी वो। उसे लगा उसमें कोई कीमती चीज होगी, खोलना चाहा। फिर उसने सोचा, अरे यह मेरी नहीं है, इसे खोलने का मुझे हक नहीं है। अचानक उसके कानों पे आवाज पड़ी, बेटा मेरी पोटली गिर गई है रास्ते में, तुमने देखी है? ऋत्विक ने पूछा, किस रंग की थी? राहगीर बोला, मेरी लाल रंग की थी, कोई पहचान बताओ। तो ऋत्विक ने राहगीर से कहा कि कोई पहचान होगी तो बताओ। तो उस राहगीर ने कहा, उस पर एक सुनहरे रंग की परी का चित्र बना है। ऋत्विक ने वो थैली, वह पोटली निकाली, उस पर छपा चित्र देखा, चमकता हुआ, तो उसने वह राहगीर को दे दी। बच्चों, उसने पोटली लौटा दी। सुबह उठा, फिर वह पेड़ के नीचे जाके जहाँ परी मिली थी वहाँ बैठा। परी सामने खड़ी थी, उसके हाथों में लाल पोटली थी। परी ने कहा, अरे तुम मेरी परीक्षा में उत्तीर्ण हो गए, और लाल मखमली पोटली उसके ऋत्विक के हाथ में दे दी। कल की जो पोटली थी वही थी। फिर उसने परी ने कहा, अरे राहगीर भी मैं थी, मैं तुम्हें इनाम दे रही है। और ऋत्विक को परी ने समझा, अरे ईमानदार व्यक्ति के जीवन में किसी वस्तु की कभी कमी नहीं होती, यह पोटली तुम्हें ही रहने दो। लाल मखमली पोटली ऋत्विक लेकर आया, अपनी माँ को दी। उसके समझ में नहीं आया कि उसका बेटा उसे क्या दे रहा है। माँ ने वह पोटली खोली, पोटली कई गुना बड़ी हो गई, उससे सुंदर सुंदर पुस्तकें बाहर निकल आई। पुस्तकों का ढेर देखकर माँ चकित रह गई। ऋत्विक ने सब पूरी कहानी बता दी। अब ऋत्विक ने मित्रों के लिए अपनी बहन कृतिका के सहायता से एक पुस्तकालय खा खोला। पुस्तकालय ना ग्रंथालय, जहाँ हम किताबें पढ़ते। वहाँ सभी बच्चे आकर मनपसंद किताबें पढ़ने लगे। पूरा गांव उसे पुस्तक मित्र से जानने लगा और पूरे गांव में ऋत्विक का नाम हो गया।
एक दिन पुस्तक पढ़ते पढ़ते ऋत्विक की आंख लग गई। देखता है क्या पुस्तकें उससे बातें करने लगी ख्वाब में। एक पुस्तक ने पूछा, ऋत्विक, तुम जीवन में बड़े आदमी बनोगे तो हमारा साथ छोड़ दोगे, हमें भूल जाओगे? ऋत्विक ने कहा, नहीं नहीं, अब तो तुम ही मेरे साथी हो, तुम ही मेरे मित्र हो। तभी किसी ने दरवाजे की घंटी बजाई, उसकी नींद टूटी। जागने के बाद देर तक सोचता रहा कि आगे चलकर बड़ा सा पुस्तक भंडार खोलेगा। पाठ में आए कठिन शब्द, तेज प्रखर, हैरान चकित, पोटली छोटी थैली, राहगीर पथिक, आंखें भराना दुखी होना, तय करना निश्चय करना। धन्यवाद बच्चों।